नमस्कार दर्शकों, हमारे चैनल पर आपका स्वागत है। eye flu में कोई भी ड्रॉप लेकर आंखों में न डालें, इससे आंखें और ज्यादा खराब हो सकती हैं और रोशनी भी कम हो सकती है। एम्स की चेतावनी, eye flu में न करें ये एक गलती, जा सकती है आंखों की रोशनी, सिर्फ छह उपाय देंगे आराम। दिल्ली सहित देश के अधिकतर राज्यों में इन दिनों eye flu का प्रकोप फैला हुआ है। आपको कहीं भी आसानी से eye flu के मरीज नजर आ सकते हैं। यह आंखों की दर्दनाक बीमारी है जिसे मेडिकल भाषा में conjunctivitis भी कहा जाता है। eye flu के लक्षणों की बात करें तो इसमें मरीजों की आंखें लाल हो जाती है, पानी आता है, दर्द और चुभन होती है। eye flu का इलाज क्या है? eye flu को बोलचाल की भाषा में आंख आना भी कहा जाता है। इसमें आंखें लाल होने के साथ उनमें सूजन भी आ जाती है। अक्सर देखा जाता है कि eye flu होने पर पीड़ित बाजार से कोई भी आई ड्रॉप लेकर आंखों में डाल लेते हैं। ऐसा करना आपकी आंखों के लिए खतरनाक हो सकता है। इससे आंखें खराब होने और रोशनी कमजोर होने का खतरा रहता है। यह बात एम्स के डॉक्टरों ने कही है। जा सकती है आंखों की रोशनी। वास्तव में पीड़ित आंखों के इलाज के लिए स्टेरॉयड का इस्तेमाल कर रहे हैं। एम्स ने इसके इस्तेमाल के खिलाफ चेतावनी दी है। एआईआर पर छपी रिपोर्ट में एम्स के डॉ जे एस टिटियाल ने कहा कि आंखों में स्टेरॉयड वाली आई ड्रॉप डालने के दो हफ्ते बाद कॉर्निया पर धब्बे होने और आंखों का दबाव बढ़ने का खतरा रहता है। उन्होंने कहा कि एम्स ने अपने उपचार प्रोटोकॉल में स्टेरॉयड को शामिल नहीं किया है और इसे बहुत ज्यादा जरूरत होने पर डॉक्टर की सलाह पर दिया जाना चाहिए। उन्होंने चेतावनी दी है कि स्टेरॉयड देने से मरीजों को जल्द राहत तो मिल सकती है, लेकिन बाद में आंखें खराब होने और रोशनी कमजोर होने का खतरा रहता है। eye flu का खतरा किसे है? संक्रमित लोगों के संपर्क में आने से, दूषित सतहों को छूने या उनके संपर्क में आने से, दूषित रुमाल या तौलिए का इस्तेमाल करने से, दूषित पानी में तैरने से। eye flu के लक्षण: आंखों का लाल होना, आंखों में दर्द, जलन और चुभन होना, लाइट से परेशानी होना, पीला पानी आना, आंखों में कीचड़ आना, पलकों का लाल होना, सूजन होना। eye flu से कैसे बचें? हाथों को बार-बार साबुन और पानी से धोएं। आंखों को छूने या रगड़ने से बचें। दूषित पानी में स्विमिंग न करें। बचाव के लिए चश्मा पहनें। eye flu का इलाज और घरेलू उपाय। डॉक्टर की सलाह पर आई ड्रॉप का इस्तेमाल करें। आंखों को साफ करने के लिए कॉटन और ठंडे पानी का इस्तेमाल करें। आंखों को धोने के लिए माइल्ड साबुन का इस्तेमाल करें। आई ड्रॉप डालने से पहले हाथों को अच्छी तरह धो लें। अगर एक आंख लाल नहीं है तो दोनों आंखों के लिए एक ही ड्रॉप यूज करने से बचें। आंखों को रगड़े नहीं, इससे लक्षण बिगड़ सकते हैं। यह लेख केवल सामान्य जानकारी के लिए है। यह किसी भी तरह से किसी दवा या इलाज का विकल्प नहीं हो सकता। ज्यादा जानकारी के लिए हमेशा अपने डॉक्टर से संपर्क करें। अगर आपको यह वीडियो पसंद आया है तो कृपया इसे लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।